जोड़ार तरीके से नारे लगाएंगे मदी जी को जैशिरी राम स्वागत है जी स्वागत है स्वागत है जी स्वागत है मदी जी को जैशिरी राम स्वागत है जी स्वागत है बारात मता की बंदे, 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 मधी जी को चैशिरी राम, बंदे, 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 बंदे है जी स्वागत है भारात माता की वन दे वन दे वन दे वन दे अब मैं अनुरोग करूंगा इस देश के मैं पैलेंग का अभी दंदन करना चाहूँगा और मैं निवेदन करूंगा अभर निये जेपी नड़ा जी से के वो मोदी जी का शौल और टोपी से जो हमारी हिमाचल की परंपरा है स्वागत करें अभी दंदन करें जग्रबास नड़ा जी इसके साथ मैं दिवेदन करना चाहूँगा चोटी कासी के हमारे सुदामा रामशुरूप सर्मा जी का सासर जी का वो मोदी जी को प्राशर रिशी का एक चित्तर देके बेट करें बोधी जी को जैशी लिए अब मैं दिवेदन करना चाहूँगा इस राश्त के यसश्वी तेजस्वी और उजस्वी पढ़ानमंत्री जी से वो आएं और सुन्दनेगर और मंडी की जंता को संबोधीत करें ताकि दसों की दसों सीटें बारती जंता पार्टी की छोली में जाए में देवेगन करना चाहूँगा अधरनी अबोदीजी से कुआएं और समोदित करें मंद्पर विराजमां हिमाचल की धर्ती का संतान और केंद्र में मंत्री परिशत्य मेरे साथी स्रीमान जगत्प्रकाश डंडाजी साउसत में गहरे साथी यहां के लोग प्रियर साउसत जन्न सेवक स्रीमान रामश्वरुप शर्माजी यहां के पुर्म मंत्री सिमान रूप सी ठाकुर जी बायजय राना जी तिलोग जंबाल जी दिलिप ठाकुर जी और इस चुनाओं में भारतिय जनताप पार्टी के होनहार उमिद्वार सिराथ से मेरे पुराने साथी बाय जयराम देजरा में जयाओ जरामपूर से महन्र जी, सरकागार से कंद्रोंड इंद्रसी जी, नाचन से विनोत कुमार जी, सुन्दर नगर से राकेश जी, मंडी से अनिल जी, कर्षोग से हिराडार जी, बल्ग से इंद्रसी जी, दरंग से जवाहार ठाकुर जी, बिलाजपूर सदस्थ सुभाष ठाकुर जी, कोई रह तो नहीं गया, भाईयों बहनों, आप इतनी बड़ी तादाद में हमारे इन सभी साथ्यों को आशिरवाद देने के लिए आये हैं, मैं आपका रदय से बहुत बहुत आभार व्यक्त करता, जब मैंने रुप्सी जी का नाम लिया, तो कई लोगों को हसी आई, क्योंकि मेरा रुप्सी जी के साथ इतना पुराना नाता रहा है, इतने सालों तक इनके साथ काम किया है, भाईय भेनों, जब भी हमाँ चलाता हूँ, तब मुझे स्वाभावी गुरुप से, बर्षों तक आप लोगों के बीच्ट में जो मैंने समय बिताया, हिमाँ चल से मैं बहुत कुछ सीखा, और यहां के लोगों का प्यार, पहाड के चट्टान की तरा, हर पल, हर घड़ी, साथ खड़े रहने का सावर्थ, मैं हिमाँ चल के मेरे जीवन के उस काल को, कभी भूल नहीं सकता हूँ, हिमाँ चल ने मुझे जितना प्यार दिया है, उस प्यार को मैं कभी कम नहीं आप सकता, भाई यो बेहनो, ये चुड़ाओ, कौन विधायक बने, कौन न बने, किसको बहुमत मले, किसको बहुमत न मिले, किसकी सरकार बने, किसकी सरकार न बने, ये चुनाओ, सिरफ इस बात के लिए नहीं है, मेरे भाईयो बहनो, हिमाँ चल का ये चुनाओ, सिरफ विधायक चुनने के लिए नहीं है, सिरफ बहुमत तय करने के लिए नहीं है, सिरफ हिमाँ चल की सरकार बनाने के लिए नहीं है, ये चुनाओ, दिव्य भव्य हिमाँ चल बनाने का, भैंसला करने का चुनाओ है, हमारा हिमाँ चल कैसा हो, हमारे सपनों को साकार करने वाली सरकार हो हमारे सुख दुख की साथ ही ऐसी हमारी सरकार हो राजा महराजों की सरकारें आपने बहुत देख ली अब तो जनता जनारदन की सरकार लाने का समय आ चुका है मुझे बड़ाबर याद है जब धूमल जी पहली बार मुख्यमंत्री बने शपत समारों हुआ पूरे हिमाचल में अब कई वर्षों के बाद भारतिय जनता पांटी की सरकार बनी थी चारों तरफ उमंग और उच्छा का माहूल था जैजेकार चल रहा था और शाम को मैंने दुमल जी को कहा दुमल जी चलिये आज शिमला के माल रोड पर जरा टहलते हैं और हम दोनों निकल पड़े न कोई सिक्यूरिटी थी न कोई प्रोटोकॉल था न कोई ताम जाम था और माल रोड पर जो दुकांदार थे जो टूरिस्ट थे जो इन सिमला के नागरिक थे युवान नवजवान टहलते थे इन सब को अच्छने जोवा कि यह तो मुख्यमंत्री आज बन गए और ऐसे ही पैदल यहां टहल रहें तब लोगों से आवाज उटी थी अब राजे रजवाडे नहीं जनता की सरकार चुन करके आई हैं और इसलिए माल रोड पर हमारा मुख्यमंत्री हमारी तरह टहल रहा लोगों की खुश्यों का पार नहीं था भाजयों भेनों सरकार जनता के साथ जुड़ी हुई होनी चाहिए आपने पिछले दस साल की याद तो आपको ताजा होगी दिल्ली में कैसी सरकार थी और अख़बार में क्या खबरे आती थी वो भी एक वक्त था जब अख़बार भरे पड़े रहते थे सारी सुर्खियां आज कोईले में खाया आज टूपजी स्पेक्ट्रम में इतना गया जल में भी गया खल में भी गया नब में भी गया यही खबर आती थी नहीं आती थी चारों तरफ ब्रस्टाचार की खबर आती थी नहीं आती थी वही खबरे 2014 तक पढ़ते थे कि नहीं पढ़ते थे और आज खबर क्या रही है वह समय था जब खबर आती थी कि देश की जनता का कितना लूटा गया आज एक लाग करोड गया दो लाग करोड गया दस जार करोड गया और आज खबर क्या रही है वह दी जी बताईये नहीं कितना वाफिस आया कितना वाफिस आया वो समय चर्चा हो दी थी कितना गया आज चर्चा हो रही है कितना आया और कॉंग्रेस पारटी की मजबूरी देखिए उनको रास्ता नहीं सुझ रहा है कहा जाए ये मोदी से कैसे पंगा ले उनको मोदी समझ में नहीं आ रहा है और कभी-कभी भगवान भी कॉंग्रेस को सदबुद्धी देता है जो मुझे बहुत काम आती है कॉंग्रेस को ऐसी सदबुद्धी देता है कि मेरा सारा काम ऐसा ही हो जाता है अभी कॉंग्रेस पार्टी जिसके जमाने में कितना गया कितना गया कितना गया उसी की चर्चा चल गही थी वो कॉंग्रेस पार्टी उसकी हिम्मत तो देखो वो आठ नवंबर को च्छाती पुटने का कारिकम कर रही है सामोही गुरुप से रोने का अभ्यान है आशू बहाने का अभ्यान है मोजी के पुतले जलाने का अभ्यान है क्यों क्यों कि जो लूटा था वो गरीबों को लोटाने के दिन आ गए है मैंने जरा कॉंग्रेस वालों से जानकारी पाने की कोशिश की कि पर ये नोट बंदी को आठ लमंबर को एक साल हो रहा है किसी की बोरिया पान्सो से बरी हुई गई तो किसी की बोरिया एक हजार से बरी हुई गई और इतने में मोदी बेनामी संपत्ति का कानून ले आया अब उनको परेशानी ये है कि मोदी अब थोड़े ही दिन में जो बेनामी संपत्ति का कानून लाया है उसका लोगों को परचम दिखाने की शुरुआ करेगा उनको परेशानी ये है कि बेनामी संपत्ति का अगर खुलने लग गया तो पांत सो हजार की नोटों के समय जो बेनामी सब रखा हुआ है कही बेनामी जमीर लेकर रखी हुई है कही बेनामी फ्लेट बना के रखा हुआ है कही दुकान खोल के रखी है ये सारी चीजे अब बचने वाली नहीं है और इसलिए वो माहूल बना रहे है कि मोदी बेनामी संपत्ति का तुफान खड़ा करे उसके पहले ब्लैक मनी डे बनाएं आठ नमंबर को आशु बनाएं और लोगों को गलत राह पर ले जाने की कोशिश करें लेकिन कॉंगरेस के लोग समझ लीजिए इमान दारी के मुद्धे परे देश की जनता आज से सो साल के बाद भी कॉंगरेस पर भरोसा नहीं करेगी आपका पाप बोलता है आपके कारणावे बोलते हैं आपका पुराना इतिहाज बोलता है और इसलिए अगर कॉंगरेस पर्टी सोचती है कि हम लूटते भी रहें लेकिन कोई हमारा जबाब भी न मांगे तो कॉंगरेस पर्टी बहुत बड़ी गल्ती कर रही है कि कॉंगरेस को पता होना चाहिए कि देश की जंता ने मुझे 2014 में ब्रश्टा चार के खिलाब लड़ाई लडने के लिए दिल्ली के सिशाहतन पर बिठाया है मौच करने के लिए नहीं बिठाया है अपने परिवार का भड़ा करने के लिए नहीं बिठाया है अपने यार तस्तों का भाग्य बदलने के लिए नहीं बिठाया है मुझे देश की जंता ने भारत का भाग्य बनाने के लिए बिठाया है और मैं इस काम से कभी चलित नहीं होने बादा हूँ भाई यो भेनो एक तरफ तो हम प्रस्टातार के खिलाब लड़ाई लड़ रहे बेनाभी संपत्ति और जिन जिन लोगों ने ये जमा करके रखा है छुपा करके रखा है कि दूसरों के नाम पर संपत्ति अर्जित करके रखी है कॉंग्रेस के कई नेता होंगे किसी ने अपने ड्राइवर के नाम पर गाड़ी लेकर करके रखी होगी किसी ने अपने जो रसोया होगा कूख होगा उसके नाम पर मकान बढ़ा के रखा होगा मैं इन गरीब लोगों को कहता हूँ अब कॉंग्रेस के लोग अगर आपके माली आपको कहेंगे नहीं अब मकान मेरे नाम पर कर दो गाड़ी मेरे नाम पर कर दो मैं ऐसे गरीबों को कहता हूं मत करना अपने पांस ही रखो अब वो वापिस नहीं ले पाएगा ये में स्थिती प्यादा करने वाला भाईय भाणो ये जनता के पैसे हैं जनता से लूटे गए पैसे हैं वो पैसे जनता के ही काम आने चाहिए और हम देश को लूटनों वालों का चुन चुन करके हिसाब करने में लगे हुए है और सफाई करके रहेंगे भाईयों ये हमारी मंदी की माताई बेहनों ने तो पुरे जिले में सफाई अभ्यान बहुत बढ़िया चलाया मंदी जिला सफाई के लिए जिन्दुतान में जाना गया अब इसी मंदी जिले से राजनीती प्रष्टाचार की सफाई का काम भी उतनी ही तेजी से होगा ये मेरा विश्वास है भाई यो बहनों हमारा जो मद्दंबर ये परिवार है जो कानून नियमों का पानन करता है जो लोक लाज को स्विकार करके चलता है जीवन में बुरा करने से पहले सो बार सोचता है मुशिवत से जिन्दगी गुजारना पसंद करता है लेकिन गलत रास्तर पर जाना कभी पसंद नहीं करता है और अगर उस मद्यमबर की चिंता हम नहीं करेंगे तो कौन करेगा उसके सपनों को साकार करने के लिए प्रेता नहीं करेंगे तो कौन करेगा और इसलिए हमने तरीक ये धूंडे है मद्यमबर का नागरी कभी भी किसी के पास अपना हाथ नहीं फैलाता है लेने पाने की कतार में जाके खड़ा नहीं रहता है वो अपने पसीने की कबाई चाहता है महनत से सम्मान के साथ जीना चाहता है हमारे देश में ऐसे लोगों की संख्या कम नहीं है करोडों की तादाग में लोग है मेरी सरकार का एक मकसद है कि जो इस प्रकारत इमान बारी की जिन्दगी जीते हैं उनके लिए सहुलियत करनी चाहिए उनको सुरक्षित रखना चाहिए उनको कठिनाईयों से मुक्ति दिलानी चाहिए और हमारे करीके देखिए जैसे हमने एक LED बल्म का भियान चलाया बहुत कम लोगों को अंदाज होगा कि LED बल्म का यह अभियान है क्या जिसके भी घर में LED का लट्टू लगता है दो तिन कमरे का भी घर होगा तो बिजली के खर्चे में इतनी कमी आएगी कि साल भर में वो मध्यंबर के परिवार का डाई हजार तीन हजार रुपया बचेगा क्योंकि वो लट्टू ऐसा है उजाना तो ज़्यादा देता है लेकिन बिल्कम देता है अब जब पहले उपिये की सरकार थी कॉंग्रेस की सरकार थी तो लेडी के लट्टू की किमत क्या थी तिन सो साड़े तिन सो रुपया कहीं कहीं पर धाई सो तिन सो रुपया हमने आकर के अभियान चलाया बिजिली बचाने का मद्दंबर के परिवार का खर्चा बचाने का मद्दंबर के परिवार के जेम में कुछ पैसे बच जाए अब तक देश पे करीब परीब 27 करोड LED के बल बांटे गए 27 करोड बल और कीमत तीन सो साड़े तिन सो डाहिस से कम होते होते आज 40-50 रुपया कीमत हो गई है मुझे बताईए जो मद्दंबर का परिवार जिसको LED का लट्टू 300 में मिलता था वो 50 रुपय में मिला तो उसका 200 रुपया जिब में बच गया के नहीं बच गया तो एक तो बिजली का बिल का 2,500 बचना और दूसरा घर में अगर पांच साथ लट्टू लाया है तो हर लट्टू पे 200-25 रुपया बच जाना ये मध्यमबर के परिवार को मदद मिली की न मिली परिवार के जेब में एक साल का करीब परीब 400 करोड रुपय की बच्चत हुई है भाग्यों पहनों देश में ये योजना चलाने के खारण 14,000 करोड रुपयों से जादा धन ये मध्यमबर के परिवारों का जो बिजली की बिल में जाता था वो आज उसके जेब में रहा है इससे उतने बच्चों के लिए दूद ला पा रहा है बेटी की पढ़ाई के लिए खर्चा कर रहा है गर में बुजूर्ग है तो उसकी बिमारी के लिए चिंता कर रहा है ये काम करकर के हमने कितनों की जिन्दगी में मदद की है जिसका अपन दाध लगा चाATHAN और इतना ही नहीं इतनी बिजली बैचने के कारण अगर उतनी बीजली उत्पानन करते तो उस बिजली उत्पानन करने के लिए जो बिजली का कारखाना रटता है उसका खर्चा करीब करीब 35 से 40 हजार करोड रुपिय होता सिर्फ बिजली बचा करके इस देश के 35-40 हजार करोड रुपिया बचाने का काम एक दिर्ग दर्ष्टा सरकार कैसे करती है ये भारत की सरकार ने करके दिखाया भाईयों बैनों जिनको अपने जेब भरने की आदत हो वो गरीब और मद्यमबर के परिवार के जेब में कुछ परिश से बच जाए उसकी योजना कभी सोज भी नहीं सकते हमने उजाला योजना के तहर ये करके दिखाया है भाईयों बैनों हिंदुस्तान के आजादी को सतर साल हो गए 2022 में भारत के आजादी के 75 साल हो जाएंगे आज भी हमारे देश में चार करोड़ परिवार ऐसे हैं जिनके घर में बिजली का लट्टू नहीं है बिजली का तार नहीं है आज भी वो अठारवी शताब्दी में जिन्दी की गुजार रहे हैं मित्ती के तेल का दिया जला करके उनके बच्चों को पढ़ने के लिए मजबूर होना पड़ता है भाईयों भेनों हमने बिड़ा उठाया है सवभागिय योजना के द्वारा इन चार करोर परिवार जिसमें 14,000 परिवार ये मेरे हिमाचल प्रदेश के हैं इन हिमाचल के 14,000 परिवार जिनके घरों में बिजली का कनेक्शन नहीं है उसको करने का भारत प्रदान मंत्री ने प्रदान मंत्री सवभागिय योजना से उसको लागू किया और आने वाले दिनों में एक काम हम पुरा करके रहेंगे भागियों बेनों सामान ने मानवी की जिंदगी में बढ़लावाना चाहिए और इसलिए हमारा इरादा है आज मद्यमबर के परिवार में गरीब परिवार में उच्च मद्यम परिवार में अगर परिवार का एक सदस से बिमार हो जाए अगर रवे रोक की बिमारी हो जाएं कोई गंभीर प्रकार की बिमारी हो जाएं तो उसकी तो पूरी जिंदगी तबाह हो जाती है बेटी की शाधी के लिए जो पैसे जमा किये हो वो बिमारी में खर्च हो जाते हैं मद्दम वर्गिये परिवार गुजारा कैसे करेगा हमारे देश में अगर रदैरों की बिमारी हो और आपको स्टेंट लगाने के लिए डॉक्टर बोलेगा कि आपको तो मुश्किल है स्टेंट लगाना पड़ेगा और हिमाचल में रहतो पहाड़ी चड़ी पड़ती है अगर जिंदिगी को बचाना है तो स्टेंट लगाना पड़ेगा अब दॉक्तर भी क्या करते थे कोई स्टेंट की किमत दो लाक रुपिया पौने दाला रुपि एक लाक रुपिया अब मध्यंबर का परिवार यह कैसे जहलेगा है हमने सरकार बने के बाद इन सब को बुलाया हमने का बताओ वाई कितने खर्चे में होता है वो टालते रहे एक मेना टाला दो मेना टाला छे मेना टाला साल भर टाला जबाबी दे रहे हम पीछे पड़ ग गर्व के साथ कहता हूं कि आज मध्यंबर के परिवार में रदे रोग की बिमारी अगर किसी परिवार में आ जाएं तो जो स्टैंड लाक देट लाक दो लाक रुपे में लगता था वह आज 22,000 से 40,000 रुपे के बीच में अज लग जाता है और मध्यंबर के रेक्षे की ज जंद्रिक द़ाई अंगे अस्पताल में गरीयों के लिए अलग दवाई की दुकाने होगी जंद्रिक मेडिसिन होगी जो तक बाई 100 अ00 रुपे में मिलेंगी जो तक दवा दो 100 में मिलती है तीसW में अभी तो बहुत कुछ करना है लेकिन जो हमने किया है उससे आपको अंदाज आ सकता है कि हमारी दिशा क्या है और हमारी गती कितनी तेज है और इस देश के सामान ने मानवी की जिंदगी में बड़लाव लाने के लिए हम कैसे काम कर रहे हैं भाईयो बहनों हमारे देश का किसान यूरिया के लिए तड़ता था तड़ता था मैं जब मुख्यमिंत्री था तो मैं भी भारत सरकार को चिठ्षी लिखता था कि हमें यूरिया चाहिए हमारे किसानों को यूरिया की मांग है और भारत सरकार कहती है कि ना तो जवाब देना न देना ऐसे ही चालते रहना भाईयो बहनों हिंदुस्तान के कई राज्य ऐसे थे कि किसानों को यूरिया लेने के लिए कि दो दो दिन रात में यूरिया की एजन्सी जहां बेटता है यूरिया बहार कतार लगा करके बैठना पड़ता है कई स्टानों पर यूरिया ने आए हुए किसानों पर लाठी चार्ज हुआ करता था पुलिस लगी रहती है कि यूरिया नहीं आया यूरिया के लिये कतार लगी उरिया के लिए लठी चार्ज हुआ यूरिया के कान कि सान् परेशन है ये खबरे ही आना बन्दम होगा तो यूरिया का काफाने नहीं नहीं लग जाते एक दिन में लेकिन यूरिया की जो चौरी होती थी केमिकल फेक्टरियों में चला जाता था किसान को नहीं पहुंचता था हमने उसके खिलाब लड़ाई लड़ी वो यूरिया का निम कोटिंग किया शक्ष प्रतीशन लीम कोटिंग किया उसके कारण व यूरिया किसान के सिवा किसी के काम नहीं आया और ऑपष्यां यह Պलए की यूरिया की चोरी बंध और हुए भाईयों बैनों हम हिंदुस्तान के गाउं के जीवन को बदलना चाहते हैं सरक हो रेल हो हवाई यात्रा हो हाइवे हो इन्फरमेशन वे हम हिमाचल को आधुनिक सुविधाओं से सज्ज करना चाहते हैं पिछले कई वर्षों तक हिमाचल में रेलिवे के जितने प्रोजेक्ट नहीं आये होंगे उससे जादा प्रोजेक्ट हमारे समय आये पिछले कई वर्षों तक हिमाचल को जो रोर के प्रोजेक्ट नहीं आये ते उससे जादा प्रोजेक्ट हमारे आये भाईयों भनों हमारा इरादा यही है हिमाचल नद्रश्रव देश का पूरी दुनिया के एक अच्छे साच्छा टूरिस्ट डेस्टिनेशन बने और जब टूरिजम बढ़ता है तो गरीब से गरीब को भी रोजी मिलती है कम से कम इन्वेस्टमेंट से जादा से जादा लोगों को रोजगार देने की ताकत तूरिजम में होती है हिमाचल में स्पिरिचल टूरिजम भी वर्पूर मात्रा में है एडवेंचर टूरिजम भी है एडवेंचर स्पॉर्स टूरिजम भी है इको टूरिजम भी है शहर करने के लिए शहर की जिंदिकी से मुक्ति पूना है तो हिमालाई की गोद में आयं करके बसने का मन कर जाएं ऐसा सामर्त हिमाचल की धर्ति में हैं कि वीरों की भूमिए ये वीर माताओं की भूमि मैं हम पुरे दुनिया को हिंदुस्तान के हरकोने को हिमाचल की और अकर्षित करना चाहिए और इसके लिए आज दूने की इंफ्रस्ट्रेक्ट्र जरूरी होगा है अठ्छे रोड चाहिए अच्छी रेल कनेक्टिविटी चा करेए हम विकास के उन पहलुओं को देख रहें ताकि हिमार्चल की आने वाली पीडियों को रोजी रोटी के लिए कहीं बार जाना न पड़े वरना पहड़ों बे तो कहा जाता है कि पहाड की जवानी और पहाड का पानी कभी भी पहाड के काम नहीं आता है भाईयों बेनो यह पुरानी मान्नेता मुझे बदलनी है अब पहाड की जवानी भी पहाड को काम आएगी और पहाड का पाणी भी पहाड को काम आएगा आने वाले कल के लिए काम आएगा इस संकल पर साथ हमें काम करता है पानी से बिजली, बिजली से विकास की यात्रा, स्किल जव्लप्रेंट, मुद्रा योजना, स्टार्ट अप, अंगिलिक योजनाए, जो मेरे देश के नवजवान को, मेरे हिमाचल के नवजवान को, अपने पैरों पर खड़े रहने का सावर्त देंगे, भाईयों बैनों, सबस्बस्यके समाधान विकास में है, विकास ही हमारे सपनों को पूरा कर सकता है, विकास ही हमारे संतानों को जह हम पहुचाना चाहते हैं, विकास के मार्ग पर ही पहुच सकते हैं, भाईयों बैनों, हम विकास का मंत्र लेकर के चल रहे हैं, आज कॉंग्रेस पार्टी पराजेश श्विकार करके बैठी है अब कोई भी चुनाव देख लीजिए उनके बड़े-बड़े दिग्गत जो नेता होते हैं उन मतदान के कुछ दिन पहले दौरा करते हैं कि यह पहला चुनाव ऐसा है हिमाचल का कि कॉंग्रेस के सारे दिग्गत हिमाचल में आने की हिम्मत नहीं कर रहे हैं कहीं और लटार भा रहे हैं कहीं और भूं रहे हैं कि उनको पता है हिमाचल की जनता इस बार कॉंग्रेस को सिर्फ पराजित करना चाहती है सा नहीं है कॉंग्रेस को गंभीर से गंभीर सजा देना चाहती है और नव तारीक को जब आप बटन दबाने जाएंगे तब इस बात को न भुलें कि यहां पर होश्यार स्री की सहागत माफियाओं ने जंगल माफियाओं ने होश्यार स्री को जिस प्रकार से कच्छल कर दिया जब आप नव तारीक को बटन दबाएं होश्यार स्री की सहाधत को जिरूर याद रखिये ता हिमाचल के पैड बचाने के लिए उसने अपनी जिन्दिकी खपा दी हिमाचल के बन बनों की रक्षा करने के लिए उसने ऐसे लोगों के सार लोहा ले लिया भाई फैनों नव तारीक को पैयाने की तुल्ना में अधिक मतादान होना चाहिए दूराने सारे रेकोर्ड तुटने चाहिए और मैं हिमाचल की माताओं और मंडी की माताओं से खात आगर करूँगा कि आप मंडी लोगसभाक्षेत्र के सभी मत्ताता माताए बेहने पूरू सों से पाँच प्रतीशत बत्तदान जादा करके दिखाएं इस बार बिड़ा उठाएं आप देखिए एक बार ये देव भुमी की मात्रुशक्ति मादान में आएगी आने वाले वर्षन तक कॉंग्रेस पार्टी कहीं नजर नहीं आएगी अत्या चार और जुल्म का राज दूर दूर तक नहीं दिखाई देगा लोग तंत्र का फिर एक बार कमल खिलेगा इसी एक अपेक्षा के साथ आप थब से मेरा आग रहे हैं मुठी बंद करके पुरी ताकाचे बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद भारत माता की मां थे बात करना चाहूँदा इस देश के ये शश्वी प्रधार मंतरी जी का जिनों ने बंडी में अपना सुन्दर नगर में भाशन दिया हम समता मांतर्शन किया मुझे याद है कि 1901 में भी जब मंडी के पटल नाजान में अगर निये मोदी ही ने बंडी के दिनित्तों में चुना होने का गोश्णा किया करवाई थी मुझे आज भी मंडी की दसों की दसे सीटे वाटियंता पार्टी चीटे की इनी शब्दों के साथ अपने पतरकार बंदूओं का मेडिया के समी लोगों का सभी कारे करता हूं का मैं आभाद दक्टर करता हूं नदेवाद करता हूं जाहिस जाभार झाल झाल